जय हिंद दोस्तों, Bhaskar.G.Science में आपका फिर से स्वागत है। मोनोसैकेराइड के बाद में अब हम बात करेंगे डाइसैकेराइड की। डाइसैकेराइड अपने नाम से ही प्रचलित है, यह कार्बोहाइड्रेट का दूसरा रूप है। डाई मतलब दो, सैकेराइड मतलब हमने आपको बता ही रखा है। सैकेराइड का मतलब होता है कि शुगर, यह एक लैटिन शब्द है। इस लैटिन सैकेराइड लैटिन शब्द है जिसका अंग्रेजी में अनुवाद करने पर यह शुगर होता है। तो डाइसैकेराइड में हम आपको बताएंगे यह मोनोसैक मोनोसैकेराइड के बाद डाइसैकेराइड है क्या चीज़। डाइसैकेराइड मतलब कि मोनोसैकेराइड के दो मालिक्यूल मिल करके एक नया मालिक्यूल्स बनाते हैं, नए शुगर के अणु बनाते हैं, उनको हम कहते हैं डाइसैकेराइड। यह डाइसैकेराइड जो होता है दो मोनोसैकेराइड से मिल करके एक नया जो अणु बनाते हैं उसको हम कहते हैं डाइसैकेराइड। ये दोनों अणु जुड़ते कैसे हैं? रस्सी से थोड़े जुड़ेंगे, मतलब अणु जो है परमाणु से जुड़ेगा, बांड से जुड़ेगा या आयन से जुड़ेगा, लेकिन यह क्या जुड़ता है, यह एक ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड होता है, यानी कि कार्बन का एक परमाणु, मतलब कि मोनोसैकेराइड के लास्ट वाला कार्बन का एक परमाणु जो अल्फा पोजीशन कहा जाता है। कभी-कभी आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछ सकता है कि यह, अम, आपके सुक्रोज में अल्फा पोजीशन का क्या मतलब है, तो आप बताएंगे अल्फा पोजीशन क्या होता है कि इस ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड का, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड वहीं से शुरुआत होती, कहाँ से, अल्फा से। ये देखिए यह आपका कार्बन हो गया, ये ऑक्सीजन हो गया, ये फिर कार्बन हो गया, तो सी ओ सी, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका ये ग्लाइकोसिडिक दो, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड जो ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड से आपका यह डाइसैकेराइड बनता है। अब हम आते हैं डाइसैकेराइड में मुख्यतः होता क्या है, सुक्रोज, माल्टोज और लैक्टोज, यह तीन ऐसे आपके शुगर के मॉलिक्यूल्स जो होते हैं यह मुख्यतः डाइसैकेराइड में आते हैं, यह सुक्रोज, माल्टोज और लैक्टोज। डाइसैकेराइड का जो सामान्य सूत्र होता है, यह सामान्य सूत्र इसका होता है कि C twelve H twenty two O eleven, मतलब C six H twelve O six के बाद में मतलब सी बारह तो ठीक है, लेकिन एच ट्वेंटी टू, ये दो एच कहाँ गायब हो गया, यह दो एच इसके उस जगह से गायब हो गए जहाँ से आप ये देखिए यहाँ से ऑक्सीजन जुड़ा है, यानी ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड अल्फा पोजीशन जहाँ से शुरू हो रहा है, तो एक ऑक्सीजन, ये हाइड्रोजन यहाँ से गायब हो गया, एक हाइड्रोजन यहाँ से गायब हो गया। फिर इसके बाद में इलेवन, मतलब इसमें आप देखिए कि इसका एक ऑक्सीजन ही क्या कर रहा है, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड में यह पार्टिसिपेट हो रहा है, सम्मिलित हो रहा है। इस नाते यह इनका सामान्य सूत्र जो बोला जाता है, यानी कि लैक्टोज, माल्टोज और, और सुक्रोज का सामान्य सूत्र यानी डाइसैकेराइड का सामान्य सूत्र C C twelve H twenty two O eleven होता है। डाइसैकेराइड जो होता है, यह डाइसैकेराइड अधिकांशतः पौधों के संग्राहक अंगों में अधिकांशतः रूप से पाए जाते हैं। अपने घरों में जो मीठापन के लिए यानी कि स्वाद में मीठा के लिए जिस मिठाई का हम यूज करते हैं, यह क्या होता है, सुक्रोज होता है। यह सुक्रोज हम अपने घरेलू उपयोग के लिए गन्ने या chukandar से प्राप्त करते हैं। बाकी जो बाकी जो lactose होता है, ये lactose आपके दूध से प्राप्त किया जाता है। तो हमने आपको बताया सुक्रोज को घरेलू यूज के लिए हम गन्ने और chukandar से प्राप्त करते हैं। सुक्रोज का जब हाइड्रोलाइसिस यानी जल का अपघटन होता है, इसको जब जल में मिलाया जाता है तो यह क्या होता है, ग्लूकोज और फ्रक्टोज के अणु में टूट जाता है, क्योंकि वही यही इसके ग्लाइकोसिडिक बांड क्या होते हैं, टूट जाते हैं। टूटने के बाद में यह ग्लूकोज और फ्रक्टोज में टूट जाता है। हमने आपको बताया कि सुक्रोज, माल्टोज और lactose तीन मुख्य, हमने आपको बताया कि डाइसैकेराइड के तीन मुख्य रूप हैं। सुक्रोज जो होता है हमारे घर के घरेलू खाने में पाया जाता है, जैसे गन्ने में हो गया और ये आपका chukandar में हो गया। तो सुक्रोज इन दो जगहों पर मुख्य रूप से पाई जाती है। फिर इसके बाद में जो lactose होता है, ये हमारे ये lactose जो होता है, ये मीठापन ये दूध में पाया जाता है। अब हम गौर करते हैं माल्टोज की तरफ। माल्टोज जो है यह मोनोसैकेराइड का यह दूसरा यह दूसरा शुगर मॉलिक्यूल्स है, जो क्या होता है, इसका जल जब अपघटन होता है, ये भी आप देखिए ग्लाइकोसिडिक बांड से ज्वाइंट है, जब इसका जल अपघटन किया जाता है तो यह दो ग्लूकोज के मॉलिक्यूल्स बनाता है। क्योंकि मोनोसैकेराइड और डाइसैकेराइड दोनों ही क्या होते हैं कि स्वाद में बहुत मीठे होते हैं। डाइसैकेराइड और मोनोसैकेराइड के हम आप बाद आपको बताएंगे कि डाइसैकेराइड और मोनोसैकेराइड स्वाद में बहुत मीठे होते हैं, इस नाते इनको हम शर्करा यानी कि शुगर कहते हैं। लेकिन इन सब में सबसे अधिक मीठा जो होता है वो फ्रक्टोज होता है। डाइसैकेराइड में सुक्रोज जो होता है यह पहले प्रकार का यह शर्करा होता है, दूसरे प्रकार का माल्टोज होता है। माल्टोज का भी स्ट्रक्चर देख सकते हैं। माल्टोज भी का भी जब जल अपघटन यानी कि हाइड्रोलाइसिस किया जाता है तो यह ग्लूकोज के दो परमाणु दो माली एटम्स में माली सॉरी मॉलिक्यूल्स में ब्रेक डाउन हो जाता है। चूँकि इनको इनकी ग्लाइकोसिडिक संरचना के समेत आप समेत आप देख रहे हैं, जब इनका हाइड्रोलाइसिस होता है जल में यानी इनको डाला जाता है तो ग्लूकोज के दो अणुओं में टूट जाते हैं। अब फिर इसके बाद में आप देखिए lactose. Lactose जो होता है यह तीसरी प्रकार का डाइसैकेराइड है। डाइसैकेराइड यह तीसरी प्रकार का डाइसैकेराइड है और इन सब में सबसे अधिक मीठा जो होता है ये आपका आपका फ्रक्टोज होता है। फ्रक्टोज सबसे अधिक मीठा डाइसैकेराइड होता है। डाइसैकेराइड और मोनोसैकेराइड दोनों स्वाद में मीठे होते हैं। और <clears throat> अब इसके बाद में हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा ट्राइसैकेराइड।